नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फार्मारोक्स के यूट्यूब एजुकिस्टन चैनल में तो आज हम सिखने वाले हैं CNN 100 टैबलेट के बारे में कि जो है गंबिर कील मुहासे के दवा के रूप में यूज किया जता है कि जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट जो हम देखे त इतना तो कहा जाता है कि यह मेडिकेशन जो एक पॉपिलर एंटि बैक्टरियल ड्रग है और बहुत सारे बैक्टरिल सब्गार के बैक्टरियल इन्फेक्शन को यह मेडिकेशन ट्रीट करती है साथ उसाथ जो आपको गंबिर कील मुहासे होते हैं चैरे के उपर तो उसकी इलाज में भी यह medication use की जाती है second हम देखे तो जो बहुत सारे प्रकार की जो अलग-अलग bacterial infections होता है उसको भी यह medication जो वो treat करती है तो उसके detail study करेंगे और जानेंगे कि कौन से अलग-अलग bacterial infections को यह treat करता है उसका dose क्या है sad effects का है और किस तरह सी यह medication अपना काम करता है तो यह पर आप उसका label देख सकते हैं तो उसके detail label study भी हम आगे वीडियो के इंदर करते हैं और जानते हैं तो यह course join करने के लिए मैं WhatsApp कर सकते हैं 9016312020 पर या फिर हमारी app को download करें तो अब समझते हैं CNN 100 tablets के बारे में तो यह essay class का medication की जिसको हम antibiotic कहते हैं तो CNN 100 जो यह वो brand name है और उसके अंदर जो salt content हम देखे तो वो है minocycline और minocycline इसके अंदर 100 mg जितना present है फिर बात करें कि इसके manufacture कौन है तो IPCA Laboratories जिए उसके manufacture है और यह एक Indian multinational pharmaceutical company की जिसका headquarters मुंबई में है और ज़्यदा जानते हैं detail में minocycline के बारे में तो minocycline एक antibiotic drug है कि जो tetracycline class का antibiotic drug है और यह broad spectrum antibiotic का हो जाता है because यह बहुत सारे gram positive as well as gram negative दोनों टाइप के bacteria's के infections को treat करने के लिए यह minocycline antibiotic drug use की जाते है कि जैसे आपने doxycycline के बारे में study की है तो उसी तरह से similar medication है यह minocycline के यह भी एक tetracycline class का antibiotic drug है तो उसके label के बारे में आप सबसे पहले देखो तो RX ML की prescription based medication है minocycline hydrochloride जो उसका salt content है कि जो 100 mg जितना tablet के अंदर जो है वो present है उपर आप company का logo देख पाएंगे यहाँ पर कि जो IPCA का जो लोगो आप यहाँ पर देख सकते हैं और CNN 100 उसका brand name और इस तरह से blister packing के अंदर 10 tablets available होती है उसके back cover के हम study करें तो लिखा हुआ है कि film coated tablets रहीती है यह खास कर और equivalent to 100 mg जितना content जो उसके अंदर रहता है तो यहाँ पर आप देखो लिखा है कि इच film coated tablet के जिसके अंदर minocycline hydrochloride 100 mg जितना है फिर lake of sunset yellow जो color है उसके अंदर जो एड किया गया है बाकी हम बात करें तो यह cedule h drug है मलें कि prescription के साथ ही यह medication जब आप retail में बेचते हैं तो बीना prescription उसको नहीं बेचनी चाहिए prescription के साथ ही यह medication retail में जो बेची जाती है फिर यहाँ पर लिखा है कि made in India लिखा है और IPCA laboratories जो उसके manufacture है कि जिसका headquarters जो वो मुंबई में हैं फिर यहाँ भी आप देख सकते हैं proper उसकी detail की storage करनी है आपको dry place पे उसको अच्छे से store करना है और sunlight से यह medication को जो आपको अच्छे से जो प्रोटेक्ट करनी है और cedule h drug के अंदर यह include होता है फिर यहाँ पे detail दी गई है IPCA laboratories की भी तो अब जानते हैं उसके basic use के बारे में तो सबसे पहले जो chest infection मलब की जो आपके छाती के अंदर फेपड़ों के अंदर जो bacterial infections होता है तो उसकी इलाज में भी यह minocycline use की जाती है second condition हम देखे तो skin infections तो skin infections के अंदर especially जो pimples होते है एकने की जो condition होती है या फिर जो kill मुहासिर की जो condition हम कहते हैं जिसके अंदर आपके skin के ओपर red color के दाने जिसे बन जाते हैं और skin जो वो damage होना सुरू होती है तो वो एक प्राइप का bacterial infections होता है और उसको भी treat करनी के लिए min cyclin use की जाते है फिर रोजा से की condition की ये भी एक टाइप का skin infections है कि आपके skin के ओपर red जो वो sports बनना सुरू हो जाते हैं और वहाँ पे कई बार post formation भी होता है तो वो भी treat करता है चोथा हम देखे तो जो plague की जो condition है उसकी इलाज में भी minocycline यूस किया जाता है dental infections होते हैं मलें कि दात में आपको दर्द हो रहा है और वहाँ पे मसुडों पे सुजन देखने को मिलती है वहाँ पे post formation होता है तो ये सभी conditions को minocycline जोई वो treat करता है फिर छटी condition हम देखे तो sexually transmitted जो infections होते हैं जैसे कि clam idea की जो condition है gonorrhea की जो condition है तो ऐसे जो STIs जो होते है उ regional divide discharge के problem को भी ये treat करता है उसके अलावा malaria को treat भी करता है और उसके prevention में ये medication helpful साबित होती है फिर देखे तो जो rocky mounted spotted fever की जो condition होती है उसके symptoms को treat करने के लिए medication use कर सकते है फिर जो typhus fever है कि जो salmonella typhi के करण होने वाला special ये एक बुखार है तो typhus बुखार में भी ये medication जो ये वो use की जाती है फिर second condition हम देखे q fever की जो condition है या फिर ricasial pox की condition है आपको tick fever का problem है respiratory tract infections है या फिर urinary tract infections में अलबकि जो मुत्रमार्क के अंदर जो bacterias के करन infections होता है उसको भी treat करने के लिए minocycline जो ही वो use की जाती है आगे देखे उसके mechanism के बार में तो ये medication काम कैसे करते तो सभी tetracyclines के तरह ये medications भी जो 30S ribosomes पे target करती है और उसके करण क्या होता है कि bacterias के अंदर protein synthesis की process नहीं हो पाती और protein synthesis ना होने के करण वो bacterias जो हो आगे survive नहीं कर पाते मनले कि उसके bacterias static action रहती है और खास कर protein synthesis की process को inhibit करके ये medication अपना काम करती कि जिससे protein ना बनने के हो जाती है और वो जो हो आगे growth नहीं कर पाते हैं और जब भी आप ये medications लेते हैं तो वो लेने के बाद आपके सरीर के अंदर bacterial infections जो दीरे-दीरे कम होता जाता है अब मीनो सैकलिन के हम dose की बात करें तो CNN 100 जो हो 100 mg में available हैं तो ये dose जो जो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार लिया जाता है मरलब कि समझे कि दिन में एक tablet आप खा सकते हैं या फिर दिन में डो tablet तो खास दियान ये रखना होता है कि जब दो tablet कोई person use करता है मलब कि BD के तो और पर उसको use करता है तो दो tablet के बीच में at least 8 या 12 गंटे का time interval जो आपको रखना चाहिए second कि orally ही ये tablet को ली जाती है तीसरी condition हम देखे तो ये prescription based medication है तो proper आपके doctor या फिर pharmacist के advice और उनके directions के according to ही उसको use करनी चाहिए और कभी भी उसका self medication जो आपको नहीं करना है because उसके कुछ काफी गंबिर side effect है काफी adverse effect है इसके हो सकती तो सबसे पहले हम उसके study कर दें तो पहला है कि आपको उल्टी हो सकती है जी घबरा सकते है कि जिसको nausea vomiting की condition हम कहते है second हम देखे तो कुछ लोगों को diarrhea हो जाते हैं यह medication लेनी के बाद फिर loss of appetite आपकी बूख जो हो कम हो जाती तो यह minor side effect है बढ़ागे हम कुछ उसके serious side effects देखे जैसे कि mouth source कि आपके mouth के अंदर soreness जैसा आप feel कर सकते हैं फिर आपकी जो जीब है वो black color की हो सकती है और वहाँ पर चोटे चोटे जैसे hair develop हो रहे है ऐसी एक side effect यहाँ पर develop हो सकते कि यहाँ पर हमने जो diagram के अंदर आपको जो दिखा है तो ऐसे side effect यहाँ पर develop होती है मिनो सैकलेन के गरण और dizziness जैसा person feel करता है उसके बाद सिरदर्द उसको हो सकता है और rectal discomfort जैसे side effect यह medication कर सकती है आगे हम देखे उसके contraindications and precautions के बारे में तो सबसे पहले ऐसे लोग के जिनको tetracycline के allergy है मतलब के समझे कि आपने past में tetracycline यूज की थी समझे कि आपने doccycline खाई थी और वो खाने के बाद आपको कोई ऐसे allergic reactions हो गए आपके body के उपर खुजली होने लगी सुजन देखने को मिली और rasis develop होने लगे तो यह medication जो आप यूज ना करें फिर second condition कि आपको renal problem अलग कि आपके kidneys खराब है, liver का problem है तो ऐसे patient abuse को यूज ना करें फिर किसी को hypersensitive reaction से tetrazyn dice की या फिर tetrazyn जो हम कहते हैं वो dice के आपको allergy है या फिर hypersensitivity है तो यह medication आप यूज ना करें फिर second कि pregnancy के अंदर यह medication यूज नहीं की जाते because pregnancy के उपर उसके काफ़ी harmful effect होती है कि आने वाले बच्चे के उपर यह काफ़ी उसके side effects हो सकते तो उसके current pregnancy के अंदर यह contraindications के list में आती है teratogenic drug काई जाते कि जो आपके आने वाले बच्चे पर असर कर सकती है second, बच्चों में भी यह medication यूज नहीं की जाती तिसरी conditions जो infants एंड जो neonates होते हैं मतलए कि जो नौजात सीसू की जो हम बात करते हैं जो newborn babies होते हैं उनको भी यह medications नहीं दी जाती breastfeeding के दोरान भी tetracycline या फिर minocycline यूज नहीं किये जाते हैं उसके अलावा हम देखे तो जो renal disease के patient की जिनके kidneys अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं उनको भी यह नहीं देते फिर renal impairment या फिर renal failure के patient है या फिर बच्चों के अंदर यह नहीं दी जाती कि जिनकी age 8 साल या फिर उससे कम है तो यह सब उसके warnings रहती है तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं जो diagram के जिसके अंदर है कि discoloration of the teeth मलब कि यह medication आपके जो teeth होते हैं आपके जो दान थे उसका color change करवा सकती है कि dark brown जैसा color या फिर yellowish जैसा color आपके दातों का हो सकता है कि जो normally white color होता है तो यहाँ पर जो diagram में देख रहे हैं इस तरह से complication minocycline जो वो करवा सकती है फिर second हम देखे तो आपकी जो bonds होते हैं हड्डियों के जो growth होती है उसको यह जो वो slow करवा सकते हैं जिससे हड्डियों के growth आपकी proper ना हो सके हैं तो यह दो complications होते हैं दूसरी एक warning यह रहती है कि tetracycline या फिर minocycline जो drugs होती है उनको milk के साथ आप use ना करें या फिर कोई calcium के supplements आप use करें तो उसके साथ minocycline को use नहीं की जाती because यह interactions करती है calcium के साथ तो यह खास आपको ध्यान रखने हैं उसी के करण यह उसकी एक side effect develop होती है कि वो slow down कर देती है आपके bonds के growth को आगे हम देखे उसके detail में warnings के children's में use ना करें harmful effect होती है आपके दातों के उपर जो हमने अभी बात कि discoloration हो जाना bonds के growth slow हो जाना और younger children as well as 8 साल से कम बच्चों में उसको कभी भी use ना करें खास कर जो adult होते हैं उसमें भी यह medication जो वो use की जाती है तो ऐसे ही सिखे detail में किसी भी दवा के बारे में कि जैसे हमने मिनो सैक्लिन के detail study की तो ऐसे ही आप सीख पाऊंगे बहुत सारी दवायों के बारे में medicine course के अंदर pharma rocks के अब उपर वहाँ पे आप बलग बलग बीमारियों के बारे में पर सिख पाएंगे उनके उपचार के बारे में कौन सी दवा यूज होती है उनके dose उनके side effects क्या है warning contraindication एक साल तक वो भी काफी affordable price में तो ये course को join करने के लिए में whatsapp कर सकते हैं 901631 2020 पर या फिर हमारी आपको आप डाउनलोड करें गुट लग और अल दे बेस्ट